दोस्तों, नमस्कार आप सब जानते हैं साउथ अफरीका जाना जाता है अपनी खुबसूरती के लिए हीरो की ख़दानों के लिए और खुबसूरत नुसल पार्कों के लिए पर मैं आज आपको एक ऐसी बात या कहें तो ऐसी सची कहानी बताऊंगा कि आप साउथ अफरीका को इस कारण से भी याद रखेंगे यह एक ऐसी सची घटना है जिस पर विश्वास करना बहुत ही मुश्किल है पर हाँ, यह 100% सची घटना है साउथ अफरीका के केट टाउन में एक परिवार रहता था उनकी एक छोटी सी बेटी थी, जिसकी उम्र मात्र पाँच साल थी यह परिवार वहाँ के एक मंदिर में जाया करता था यह मंदिर इसकौन का मंदिर था आप सभी लोग इसकौन को जानते हैं जहां रोज भगवान की कृष्ण रूप में कई तरह से पूजा होती है कई तरह के कीरतन और भजन भी गाये जाते है उन्ही भजन में एक थी नरसिंग देव की आरती चुकि यह परिवार भारती अमूल का नहीं था उन्हें ये सब समझ में नहीं आता था पर उन्हें ये बहुत ही अच्छा लगता था उनकी बेटी को भी नरसिंग देव की आरती बहुत पसंद थी हलाकि उसे कुछ समझ में नहीं आता था वो लड़की अपने दोस्तों को नरसिंग देव की फोटो दिखाती और बताती देखो ये मैंने इंडिया में सीखा है मुझे नरसिंग देव बहुत पसंद है और वो उन्हें लाइन गौड लाइन गौड कहती थी इस तरह से उसके सारे दोस्त भी उन्हें ओ लाइन गौड ओ लाइन गौड कहते थे वो हमेशा खेलते वक नर्सिंग देव को याद करती और नर्सिंग देव की आरती गाती रहती इस तरह वो एक दिन सड़क में बॉल खेल रही थी और उसके पिता जी उसको घर की दूसरी मंजिल से देख रहे थे वो नड़की अपने खेल में पूरी तरह ग्यस्त थी आया और उसने लड़की को बहुत देज से रखा बना बिचारी लड़की दूर दूर जाकर हवा में लहराते हुए गिरी जिन लोगों ने ये देखा उन्होंने सोचा कि बिचारी लड़की मर गई उस लड़की के पिता जी खिर्की से देख रहे थे वो भागते वे नीचे आये उन्होंने तुरंत लड़की को ले जाकर ऑस्पिटल में एड्मिट करवाया सारे डॉक्तर इकठे हो गए और लड़की के सारी टेस्ट करवाये गए सारे एक्सरे निकाले गए लड़की बेहोस हो चुकी थी एक्सिडेंट की गंभीरता को देखतेुए लड़की को आई सीउमिट में भरती किया गया थ evaluating नर्स डॉक्टर के पास एक्सरे लेकर आई जब डॉक्टर ने एक्सरे देखा तो बोला नहीं यह वाला नहीं उस लड़की का एक्सरे लेकर आओ जिसका अभी accident हुआ है और जो ICU में है नर्स ये उसी लड़की का x-ray है सर डॉक्टर कि आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा एक छोटी सी लड़की जिसका इतना बड़ा accident हुआ है उस पे एक भी fracture नहीं, कोई बड़े गाओ के निशान नहीं उसने फिर से नर्स से पूछा ये मजाग का समय नहीं है लड़की को अभी ICU में, जो लड़की अभी ICU में आई है उसका x-ray लेके आके दो नर्स, सर मैंने cross check किया है ये उसी लड़की का x-ray है डॉक्टर को लगा कि वो सही नहीं सोच रहा है कुछ तो गरवर्ड है वो तुरंट उस लड़की की कमरे में गया उन्होंने फिर से उस लड़की को ठीक से चेक किया हर जगए, दाएं, बाएं, उपर नीचे, सब जगए जब उन्होंने उसकी पील्ट देखी और देखा जैसे किसी जानवर के पंजों के निशान है, हलू कुछ पंजों के घिसने जैसा, वहां पेल निला डॉक्टर तुरंट उस लगी की पिताजी से पूछा आपने तो रोड एक्सिरेंट रिपोर्ट किया है क्या ये रोड एक्सिरेंट है या किसी जानवर का अक्रमन है क्या किसी जानवर ने उस पे अटेक किया है पिता जी नहीं ऐसा नहीं है मैंने खुद एक्सिलेंट होते हुए देखा है जब तक वो लोग इस तरह से बात कर रहे थे कि तभी लड़की को होश आ गया उसके होश में आते ही डॉक्टर नर्स और सब लोग पूशे लगे बेबी क्या हुआ था पांच साल की बच्ची ने कहा कुछ नहीं वो ट्रक आया तभी लॉयन गौड आ गए नर्सिंग देव आये और उन्होंने मुझे थाम लिया पर पापा नर्सिंग देव सौमी के बाल बहुत मुलायव है पर वो अपने नाकून क्यों नहीं काटते है उनके नाकून बहुत बड़े हैं और अगर मेरी टीचर देखेंगी तो बहुत गुसा करेंगी डॉक्टर तो माना दूसरी दुनिया में ही था उसके आश्यरे के ठिकाने ना रहे मीडिया वाले आ गए और एक छूटी सी कहानी मीडिया में पब्लिश हुई आज वो डॉक्टर और नर्स दोनों सच्चाई की खोज में और आध्यात्मी की खोज में मंदिर जाते हैं भगवान के नामों का जाब भी करते हैं दोस्तों ऐसी कहानिया हमारे जीवन को एक नया मकसद देती है हमारे बच्चों को एक ऐसी नई ताकत और हिम्मत देती है जिससे वो जीवन को सकारात्मक तरीके से जी सके हमेशा सचाई और इमानदारी की राह अपनाए अगर आपको लगता है कि यह कहानी या इस तरह की कहानिया एक नए और साफसुत्रे भविश्य को बनाने में मदद कर सकती है तो अपने बच्चों को दिखाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के विशेश जानकारियां हम आप तक पहुचा पाएं धन्यवाद दोस्तों थैंक्स फॉर वाचिंग